Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम CrPC के Chapter-12 देखेंगे जो कि Information To The Police & Their Power To Investigate से संबंधित है। इसमें हम Section- 154 से 176 तक के प्रावधानों को देखेंगे। तो हम देखेंगे Section- 154 संज्ञेय मामलों में इत्तला। यदि संज्ञेय मामलों के संबंध में अगर कोई भी इंफॉर्मेशन पुलिस थाने में यदि एसएचओ को मिलती है मौखिक रूप से, तो सबसे पहले तो वो उस इंफॉर्मेशन को रिटर्न में लेगा और जो भी पर्सन उस इंफॉर्मेशन को दिया है उस पर्सन को वो इन्फॉर्मेशन पढ़कर सुनाएगा और साथ ही जो भी वो लिखा है उसको पर उसके हस्ताक्षर लेगा और हस्ताक्षर लेने के बाद उसको वो उस जगह पर नोट करके रखेगा जो कि स्टेट गवर्नमेंट जो पुलिस थाने में जो भी बुक अलॉट की है जिसमें वो सारी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। इसके साथ ही यदि कोई भी सूचना किसी स्त्री या महिला से रिलेटेड है जो कि आईपीसी के Section- 326 A B, 354 A B C या Section- 376 A B C D E या Section- 509 के संबंध में अपराध किए जाने या किए जाने का प्रयत्न करने के संबंध में यदि कोई इन्फॉर्मेशन दी जा रही है तो ऐसे में ये जो इन्फॉर्मेशन है वो पुलिस अधिकारी, महिला पुलिस अधिकारी के द्वारा ही लिखी जाएगी। इसके प्रोवाइजो में क्या बोलता है, यदि वह व्यक्ति जिसके विरुद्ध में जो शिकायत है वो दर्ज कराई जा रही है तो आईपीसी के Section जो भी ऊपर में बताया गया उसके अधीन यदि कोई अपराध किए जाने का प्रयत्न करता है तो ऐसे में वो व्यक्ति जो है मेंटली और फिजिकली अगर डिजायबल है तो पुलिस अधिकारी के द्वारा उस व्यक्ति की जो भी रिपोर्ट दर्ज कराई जाएगी उसके स्थान पर जाके कराई जाएगी या फिर कोई एक ऐसे स्थान पर जो उसके लिए सुरक्षित हो और या फिर एक विशेष स्पेशल एडिटर्स की जो है मौजूदगी में वो अभिलिखित करेगा। साथ ही जो रिपोर्ट तैयार की जाएगी उसकी एक वीडियो की कॉपी भी तैयार की जाएगी। साथ ही एक इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जो भी पुलिस ऑफिसर जो Section- 164 के सबसेक्शन 5A या फिर पार्ट ए के अधीन किसी न्यायिक मजिस्ट्रेट द्वारा उस व्यक्ति का जो भी कथन जो है वो यथाशीघ्र ही अभिलिखित किया जाएगा। Section के सबसेक्शन 2 के अधीन जो सबसेक्शन 1 के अधीन जो भी इंफॉर्मेशन या इत्तला की जो भी प्रति तैयार हुई है वो इत्तला देने वाले को तत्काल इमीडिएटली निःशुल्क में दी जाएगी। Section के सबसेक्शन 3 के अंतर्गत यदि कोई व्यक्ति पुलिस थाने के एसएचओ अधिकारी को सबसेक्शन 1 के अंतर्गत अगर इत्तला को लिखने से वो इनकार करता है तो ऐसे में जो भी इंफॉर्मेशन होती है उसे डाक के द्वारा भी उस एसएचओ को भेजा जा सकता है। अगर सपोज वो इन्फॉर्मेशन वहाँ पर रजिस्टर्ड हो जाती है, एसएचओ द्वारा रजिस्टर्ड हो जाती है, तो वो जो एसएचओ होता है जो इन्फॉर्मेशन को रजिस्टर्ड किया है वो खुद भी जाके उस मामले के बारे में इन्वेस्टिगेशन कर सकता है या फिर जो भी उसके अधीनस्थ पुलिस अधिकारी होंगे वो भी मामले की इन्वेस्टिगेशन पूर्ण विधि के रूप में कर सकते हैं।
इस इन्वेस्टिगेशन को करने के लिए पुलिस अधिकारी को, पुलिस थाने को पूरी शक्तियाँ प्राप्त होती है। नेक्स्ट हम देखेंगे Section- 155 असंज्ञेय नॉन कॉग्निजेबल मामलों के बारे में इत्तला और ऐसे मामलों का अन्वेषण। इस सेक्शन के सबसेक्शन वन के अंतर्गत जो भी पुलिस थाना होता है उसके जो एसएचओ होते हैं, अगर उन्हें अपने सीमा के अंदर में यदि कोई नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस होने के बारे में यदि कोई इन्फॉर्मेशन रिसीव होती है तो वो इस इन्फॉर्मेशन को नोटेड करेगा और साथ ही उस इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड जो भी व्यक्ति जो उस इन्फॉर्मेशन को देगा, हाँ, उस व्यक्ति को वो मजिस्ट्रेट के समक्ष में जाने का निर्देश देगा और जो भी स्टेट गवर्नमेंट उस इन्फॉर्मेशन को रजिस्टर्ड करने के लिए बुक प्रोवाइड करती है थाने में, उसमें वह नोटेड करेगा। इस सेक्शन के सबसेक्शन टू के अंतर्गत जो भी पुलिस ऑफिसर्स होगा, जो भी नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस का इन्वेस्टिगेशन जो होता है वो बिना मजिस्ट्रेट के आदेश के नहीं करेगा और ऐसे मामलों का विचारण करने की या मामलों को विचार पूर्णार्थ सुपुर्द करने की शक्ति है उसमें। इस सेक्शन के सबसेक्शन तीन के अंतर्गत जो भी पुलिस अधिकारी होगा वो जो भी नोटिस उसे मिलेगा उसे वह बिना वारंट के भी गिरफ्तार करने के लिए उसे पावर दिया जा सकता है। ये पावर वैसा ही होगा एसएचओ के पास में जैसा कि उसे कॉग्निजेबल ऑफेंस के संबंध में रहता है। सेक्शन के सबसेक्शन फोर के अंतर्गत जो भी ऑफेंस होगा एक, दो या दो से अधिक व्यक्तियों के द्वारा, यदि उसमें से एक ऑफेंस भी यदि कॉग्निजेबल ऑफेंस होता है और बाकी सब नॉन कॉग्निजेबल होता है तो जो भी ये रिपोर्ट बनेगी या फिर जो भी वो अपराध दर्ज किया जाएगा वो कॉग्निजेबल ऑफेंस ही समझा जाएगा। नेक्स्ट हम देखेंगे Section- 156 जो भी कॉग्निजेबल ऑफेंस होता है उसके इन्वेस्टिगेशन करने की पुलिस अधिकारी की शक्ति। इस सेक्शन के सबसेक्शन वन के अंतर्गत जो भी एसएचओ होता है, अगर वो मजिस्ट्रेट के आदेश के ऑर्डर के बिना यदि वो कॉग्निजेबल ऑफेंस के संबंध में इन्वेस्टिगेशन करता है तो जो भी उसके संबंध में इंक्वायरी होती है वो उसके स्थानीय सीमाओं के अंदर में अधिकार रखने वाले जो कोर्ट होती है उसमें चैप्टर थर्टीन से संबंध में उपबंध के संबंध में होगा। नेक्स्ट इसके सबसेक्शन टू के अंतर्गत जो भी पुलिस ऑफिसर्स इस सेक्शन के अंतर्गत जो भी प्रोसीडिंग करता है, अपना कार्यवाही करता है, तो उसके संबंध में किसी प्रकार का क्वेश्चन नहीं किया जाएगा कि वह इस मामले के संबंध में जो भी वह इन्वेस्टिगेशन कर रहा था उसके लिए वो पावर नहीं है बोल। इसी के सबसेक्शन थर्ड के अंतर्गत जो Section- 190 के अधीन जो भी सशक्त किया गया कोई भी मजिस्ट्रेट जो पूर्वोक्त प्रकार के जो अन्वेषण होता है, इन्वेस्टिगेशन का आदेश कर सकता है। इस सेक्शन हम देखेंगे Section- 157 अन्वेषण की प्रक्रिया। इस सेक्शन से जो कार्रवाई होती है वो शुरू हो जाएगी। इस सेक्शन के सबसेक्शन वन के अधीन में यदि जो पुलिस थाने का जो एसएचओ होता है उसे यदि यह इंफॉर्मेशन इत्तला मिलती है कि कोई अपराध होने का है और या उसे संदेह होता है तो उसके इन्वेस्टिगेशंस के लिए वो क्या करेगा, Section- 156 के अधीन वो पावर्ड है और जो भी रिपोर्ट वो तैयार करता है उसके संबंध में वो क्या करेगा, इमीडिएटली मजिस्ट्रेट को भेजेगा। जो भी मजिस्ट्रेट उस अपराध के संबंध में पावर्ड है उसका समाधान करने के लिए, और जो भी उसका तथ्य होगी या जो भी परिस्थिति होगी उसके अनुसार वो अन्वेषण करेगा और अन्वेषण करने के लिए या अपराधी का पता लगाने के लिए या उसका गिरफ्तारी करने के लिए जो भी उपयुक्त तो होगा वो खुद ही उस स्थान पर जाएगा या अपने किसी अधीनस्थ अधिकारी को वहां पर भेजेगा। जिस भी अधिकारी को भेजा जाएगा वो not below the rank of sub inspector का पोजीशन पे होगा। इसके अंतर्गत दो प्रोवाइजो दिया है। पहला कि जो भी क्राइम है जिसकी भी इत्तला मिली है उस व्यक्ति का अगर नाम देकर दी गई है और वो किसी भी प्रकार का सीरियस ऑफेंस नहीं है, तब यह नेसेसरी नहीं है कि जो पुलिस थाने का जो एसएचओ है वही स्वयं ही जाकर उस जगह का इन्वेस्टिगेशन करे, वो अपने किसी भी अधीनस्थ अधिकारी को भेज सकता है। साथ ही इसमें यह बताया गया है कि जो एसएचओ है उसे यह प्रतीत होता है कि इन्वेस्टिगेशन के लिए पर्याप्त साक्ष्य नहीं है या फिर आधार नहीं है, कोई बेस नहीं है, तो उस मामले का वह इन्वेस्टिगेशन नहीं करेगा। इसके अंतर्गत एक इंपॉर्टेंट बात नोट करने के संबंध में यह है कि अगर ये मामला किसी भी रेप केस, बाल सत्संग से संबंध में है, किसी पीड़िता के संबंध में है, तो ऐसे में उस पीड़िता के निवास स्थान में जाकर या वो जो भी स्थान सुरक्षित समझते उस स्थान में जाकर एक महिला पुलिस अधिकारी के द्वारा और उसके माता पिता या जो भी उसके संरक्षक है उसकी निगरानी में या नातेदार रिश्तेदार है उसकी निगरानी में सामाजिक कार्यकर्ता की उपस्थिति में जो भी रिपोर्ट है वो दर्ज किया जाएगा। नेक्स्ट हम देखेंगे Section- 159 अन्वेषण या प्रारंभिक जांच करने की शक्ति। इस सेक्शन के अंतर्गत जो मजिस्ट्रेट जब रिपोर्ट उसे प्राप्त हो जाता है इन्वेस्टिगेशन का, तो ये ऑर्डर दे सकता है जैसा कि वो ठीक समझे इस संहिता के उपबंध के रीति के मामलों के संबंध में। अगर किसी प्रकार की इंक्वायरी या फिर उसको अन्यथा निपटाने के लिए तुरंत कार्रवाई करना होता है तो वो वो भी कर सकता है, या फिर अपने किसी सबऑर्डिनेट मजिस्ट्रेट को इस प्रोसीडिंग के संबंध में वो अपॉइंट भी कर सकता है। नेक्स्ट हम देखेंगे Section- 160 साक्ष्यों की हाजिरी की अपेक्षा करने की पुलिस अधिकारियों की शक्ति। साक्ष्यों मतलब विटनेसेस। सेक्शन के सबसेक्शन 1 के अंतर्गत जो भी पुलिस ऑफिसर्स उस केस के संबंध में इन्वेस्टिगेशन कर रहा है, यदि उसी के सीमा के अंदर में या उस सीमा के कुछ ही दूर पर भी अगर किसी भी व्यक्ति द्वारा दी गई किसी भी इंफॉर्मेशन को यदि उस प्रोसीडिंग के लिए यदि वो आवश्यक समझता है कि उसके साक्ष्य की जरूरत है इस प्रोसीडिंग के लिए, तो वह एक लिखित आदेश दे सकता है और उस व्यक्ति को कोर्ट में हाजिर होने के लिए। इसके प्रोवाइजो में क्या कहता है, यदि कोई भी व्यक्ति जो कि 15 वर्ष से कम आयु का है या फिर 65 वर्ष से अधिक आयु का है या कोई स्त्री है या मानसिक और शारीरिक रूप से निःशक्त कोई व्यक्ति है, तो इन व्यक्तियों को जो वहाँ निवास करते हैं उन्हें किसी भी अन्य स्थान पर हाजिर होने के लिए विवश नहीं किया जा सकता। इसके सबसेक्शन 2 में क्या कहता है कि अगर किसी व्यक्ति को साक्ष्य के लिए बुलाया जाना है तो वो उसके स्थान पर नहीं, किसी दूसरे स्थान पर अगर उसे बुलाया जाना है तो सबसेक्शन 1 के अधीन हाजिर होने के लिए उस व्यक्ति का जो भी खर्चा होगा वो जो पुलिस ऑफिसर के द्वारा संज्ञेय किए करने के लिए जो स्टेट गवर्नमेंट होती है एक नि-, एक नियम बनाए गए हैं, उस नियमों के उपबंधों के अनुसार ही वो एक्सपेंसेस कर सकती है। नेक्स्ट हम देखेंगे Section- 161 पुलिस द्वारा साक्ष्यों की परीक्षा। सेक्शन के सबसेक्शन 1 के अंतर्गत जो भी पुलिस ऑफिसर्स होते हैं, जो भी इन्वेस्टिगेशन कर रहा है, वो पुलिस अधिकारी इस पूरे इन्वेस्टिगेशन में जो भी स्टेट गवर्नमेंट जो भी ऑर्डर देगी, स्पेशल देगी या फिर वो कोई भी जनरल ऑर्डर देगी, उस मामले के संबंध में जो भी परिस्थितियाँ उसे समझ में आ रही है वो किसी भी व्यक्ति को बुलाकर वो मौखिक उससे एग्जामिनेशन कर सकता है। सेक्शन के सबसेक्शन 2 के अंतर्गत जो भी आरोपित व्यक्ति है, आपराधिक है, उससे जो भी प्रश्न पूछा जाएगा उस, उसको उससे संबंध में सही सही उत्तर देने के लिए वो विवश होगा और उससे अधिकारी किसी भी प्रकार की जो भी प्रश्न है वो पूछ सकता है। इस सेक्शन के सबसेक्शन 3 के अंतर्गत जो भी पुलिस ऑफिसर्स होगा इस एग्जामिनेशन के दौरान जो भी उससे पूछेगा, अपराधी से जो भी वो कथन पूछेगा, जो भी वो उससे आंसर देता है, उन सबको वो रिटर्न नोट करेगा और जो भी वो नोट कर रहा है उसका सेपरेट सेपरेट जो भी है रिपोर्ट बनाएगा और उससे रिकॉर्ड करके रखेगा। जो भी प्रश्न उत्तर इस सेक्शन के अंतर्गत अपराधी से पूछे जाते हैं उससे इलेक्ट्रॉनिक साधनों के द्वारा भी अभिलिखित किया जा सकता है। इसके अंतर्गत ये कहा जाता है प्रोवाइजो में कि अगर स्त्री से संबंधित कथन है तो केवल जो महिला पुलिस अधिकारी के द्वारा ही वो अभिलिखित किया जाएगा। अगर आईपीसी के Section 354 ए बी सी या डी से संबंधित है या 376 A B C D E F से संबंधित है या 509 सेक्शन से संबंधित है तो केवल पुलिस, अ, महिला पुलिस अधिकारी के द्वारा ही वो रिपोर्ट दर्ज कराई जाएगी। नेक्स्ट हम देखेंगे Section 162, पुलिस के किए गए कथनों का हस्ताक्षरित ना किया जाना, कथनों का साक्ष्य में उपयोग। सेक्शन के सबसेक्शन 1 में क्या कहता है, यदि किसी व्यक्ति के द्वारा किसी पुलिस ऑफिसर्स को यदि इस चैप्टर के अंतर्गत इन्वेस्टिगेशन के दौरान अगर किसी प्रकार का बयान दिया गया है, अगर उस बयान को उस ऑफिसर के द्वारा में रिटर्न नोट किया गया है या उसको पुलिस डायरी में नोट किया गया है, तो ऐसे में उस व्यक्ति के द्वारा किसी प्रकार का कोई हस्ताक्षर नहीं लिया जाएगा और जो भी उसने इन्वेस्टिगेशन के दौरान में अपना बयान दिया गया है उसका उपयोग केवल इंक्वायरी के लिए या ट्रायल के लिए किया जाएगा, उसका किसी प्रकार का सार्वजनिक उपयोग में उसे नहीं लाया जाएगा। इस सेक्शन के सबसेक्शन 2 के अंतर्गत क्या कहता है, यदि किसी व्यक्ति के द्वारा कुछ ऐसी बात उसके अंतिम जीवन काल के समय में कहा जा रहा है, मतलब वो मृत्यु के करीब में है और उसने कुछ ऐसे कथन जो है कहे हैं, तो उसे, अ, भारतीय साक्ष्य अधिनियम के अंतर्गत 1872 के धारा 32 के खंड 1 के उपबंधों के अंतर्गत उसे कथन को लागू मान लिया जाएगा, उसे यह समझा जाएगा कि वो सत्य बोल रहा है। नेक्स्ट हम देखेंगे Section 163, कोई उत्प्रेरणा ना दिया जाना। इस सेक्शन के सबसेक्शन 1 के अधीन कोई भी पुलिस अधिकारी या फिर कोई भी अन्य व्यक्ति वो भारतीय साक्ष्य अधिनियम के 1872 के Section 24 के अंतर्गत किसी कोई भी उत्प्रेरणा, धमकी या वचन ना तो देगा, ना कराएगा, ना दिलवाएगा और ना ही करवाएगा। सेक्शन के सबसेक्शन 2 के अंतर्गत जो भी पुलिस ऑफिसर्स या भी कोई भी अन्य व्यक्ति जो भी इस चैप्टर के अधीन में इन्वेस्टिगेशन के दौरान में है, यदि किसी व्यक्ति के द्वारा कोई भी बयान लिया जाता है तो वह व्यक्ति उसे स्वतंत्रता पूर्वक अपनी इच्छा से ही देना होगा, उसको किसी प्रकार की चेतावनी के द्वारा उसका बयान नहीं लिया जाएगा। नेक्स्ट हम देखेंगे Section 164, recording of confession and statements.
स्वीकृतियों और कथनों को अभिलिखित करना। Section 164 बोलता है कि इसके सबसेक्शन 1 के अंतर्गत कोई भी मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट या फिर जुडिशियल मजिस्ट्रेट उसकी जो भी अधिकारिता होगी या ना हो इस मामले से संबंध में, यदि किसी भी प्रकार का इन्वेस्टिगेशन के दौरान या ट्रायल या इंक्वायरी प्रारंभ होने से पूर्व किसी भी समय अगर वो चाहे तो कन्फेशन और स्टेटमेंट जो है अभिलिखित कर सकता है। इसके प्रोवाइजो में क्या कहता है कि किसी भी प्रकार का कन्फेशन या स्टेटमेंट जो भी उस एक्यूज्ड पर्सन्स के जो व्यक्ति है उसके जो भी एडवोकेट है उसकी उपस्थिति में ऑडियो या वीडियो इलेक्ट्रॉनिक साधनों के द्वारा भी रिकॉर्ड किया जा सकता है। लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर किसी पुलिस अधिकारी, पुलिस ऑफिसर को मजिस्ट्रेट की शक्ति प्रदान की गई है कुछ समय के लिए, लेकिन वो इस कन्फेशंस और स्टेटमेंट को रिकॉर्ड नहीं करेगा। इस सेक्शन के सबसेक्शन 2 के अंतर्गत क्या कहता है, मजिस्ट्रेट जो भी कन्फेशन और स्टेटमेंट वो अभिलिखित करेगा, रिकॉर्ड करेगा उस व्यक्ति से जो वो कन्फेशन कर रहा है, तो पहले तो मजिस्ट्रेट उसे समझाएगा कि जो भी वो कन्फेशन कर रहा है वो किसी के दबाव में या किसी के आबद में आके तो नहीं कर रहा है, क्योंकि उसका ये कन्फेशन और स्टेटमेंट आगे सबूत के तौर पर कोर्ट में प्रयोग में लाया जा सकता है। जब तक कि मजिस्ट्रेट को इन बातों की विश्वास नहीं हो जाता है तब तक वो उस व्यक्ति के द्वारा जो भी वो प्रश्न कर रहा है उसको पूर्ण विश्वास होना चाहिए उस मजिस्ट्रेट को कि नहीं, जो भी वो साक्ष्य दे रहा है वो अपनी स्वेच्छा से दे रहा है, किसी की ज़बरदस्ती पर नहीं दे रहा है। जब इसे विश्वास होगा तभी वो अभिलिखित करेगा, अन्यथा वो अभिलिखित नहीं करेगा। के सबसेक्शन 3 के अंतर्गत क्या कह रहा है, जो भी कन्फेशन किया जाना है उस व्यक्ति के द्वारा मजिस्ट्रेट के समक्ष में, अगर वो व्यक्ति मजिस्ट्रेट के समक्ष हाजिर होकर ये कहता है कि वो अभी ठीक फील नहीं कर रहा है कन्फेशन या स्टेटमेंट देने के लिए, या वो नहीं इच्छुक है, तो ऐसे में मजिस्ट्रेट जो है उस व्यक्ति को पुलिस के कस्टडी से आकर स्टेटमेंट या कन्फेशन देने के लिए मजबूर नहीं कर सकता। इसके सबसेक्शन 4 के अंतर्गत जो भी कन्फेशंस उस एक्यूज के व्यक्ति के द्वारा किया जाएगा उसे Section 281 के उपबंधों के रीति के अनुसार ही रजिस्टर्ड किया जाएगा और कन्फेशन करने वाले व्यक्ति का उस पर हस्ताक्षर लिया जाएगा और मजिस्ट्रेट जो है उस कन्फेशंस जो भी वो लिखा है उसके संबंध में एक ज्ञापन लिखेगा। सेक्शन के सबसेक्शन 5 के अंतर्गत जो भी सबसेक्शन 1 के अधीन में जो भी साक्ष्य अभिलिखित किया गया है तो मजिस्ट्रेट उस व्यक्ति को से शपथ दिलाने की शक्ति भी रखता है। यदि उस व्यक्ति के संबंध में जो आईपीसी के Section 354, 354 A, B, C, D या 376 के सबसेक्शन 1 या सबसेक्शन 2 के अंतर्गत या 376 A, B, C, D, E, F के अंतर्गत या Section 509 के अधीन कोई दंडनीय मामलों के संबंध में यदि कोई मामला या कोई भी अपराध के संबंध में जानकारी आती है तो इसके संबंध में उस व्यक्ति के द्वारा जो है शपथ भी दिलाया जा सकता है।
साथ ही अगर स्टेटमेंट देने वाला व्यक्ति मेंटली और फिजिकली अनवेल्ड है, डिसेबल है, तो ऐसे में जो मजिस्ट्रेट होता है वो एक स्पेशल एडुकेटर की हेल्प लेगा और उसका एक वीडियो रिकॉर्ड भी करेगा। इस सेक्शन के पार्ट ख में कहता है कि जो भी व्यक्ति मेंटली और फिजिकली डिसेबल है उसे जो भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की धारा 137 के अंतर्गत उसकी एक क्रॉस एग्जामिनेशन भी कराया जा सकता है और जो भी होगा उसको वो अभिलिखित करेगा और इसे ट्रायल के समय प्रस्तुत किया जा सकता है। इस सेक्शन के सबसेक्शन 6 के अंतर्गत जो भी एक्सेप्टेंस और स्टेटमेंट्स को अभिलिखित रिटर्न में लिया जाएगा उसे मजिस्ट्रेट के समक्ष में भेजा जाएगा जो इस मामले के संबंध में जांच और विचारण करेगा। नेक्स्ट हम देखेंगे Section- 164 ए, बाल सत्संग के शिकार हुए व्यक्ति की शारीरिक परीक्षा। इस सेक्शन के सबसेक्शन 1 के अंतर्गत यदि किसी प्रकार का बाल सत्संग रेप के संबंध में यदि कोई इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, यदि वो किसी स्त्री के शरीर का मेडिकल एग्जामिनेशन करने का है, तो ऐसे में जो मेडिकल एग्जामिनेशन होता है वो मेडिकल एक्सपर्ट के द्वारा ही किया जाएगा। और ये जो एक्सपर्ट होते हैं ये सरकारी हॉस्पिटल में, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में या फिर वहाँ के लोकल अथॉरिटी के द्वारा चलाए गए हॉस्पिटल में एक रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर के द्वारा ही किया जाएगा। और उनकी उपस्थिति में जो भी उस स्त्री की सहमति है उसकी ओर से या फिर उसे सहमति देने वाले व्यक्ति की सहमति के द्वारा ही किया जाएगा। जब उस स्त्री के संबंध में, रेप के संबंध में कोई भी इंफॉर्मेशन रिसीव होती है तो उसका मेडिकल एग्जामिनेशन रिसीव होने, इंफॉर्मेशन रिसीव होने के 24 घंटे के भीतर में जो रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर के द्वारा किया जाएगा। इसके सबसेक्शन सेकेंड के अंतर्गत जो भी रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर है उसके पास में उस स्त्री को भेजा जाएगा बिना किसी विलंब के और उसकी जो फिजिकल मेडिकल एग्जामिनेशन किया जाएगा और उसकी एक रिपोर्ट तैयार किया जाएगा। उस रिपोर्ट में निम्नलिखित बातें होंगी। पहला तो उस स्त्री का नाम या उस स्त्री को जो लेकर आया उसका नाम और पता, उस स्त्री की क्या आयु होगी और डीएनए के लिए टेस्ट के लिए उसके शरीर से कौन सी सैंपल ली गई है और यदि उसके शरीर में किसी प्रकार का मार्क किया गया है वो, या उस स्त्री का जो साधारण मानसिक दशा उस स्थिति में क्या थी, उसका एक उचित ब्यौरा तैयार करेंगे। इसके सबसेक्शन 3 के अंतर्गत रिपोर्ट में कंक्लूजन दिया जाएगा, निष्कर्ष निकाला जाएगा जो भी उस मेडिकल एग्जामिनेशन से निकला है। इसके सबसेक्शन 4 के अंतर्गत ये स्पष्ट रूप से अभिलिखित किया जाएगा कि जो भी ये एग्जामिनेशन हुआ है, मेडिकल एग्जामिनेशन, वो उस स्त्री की सहमति से ये हुआ है या फिर उसके परिजनों की सहमति से हुआ है। इसके सबसेक्शन 5 के अंतर्गत जो भी मेडिकल एग्जामिनेशन हुआ है उसका सही समय और उसके एंडिंग का समय, समाप्ति का समय क्या होगा वो भी उस रिपोर्ट में लिखा जाएगा। इसके सबसेक्शन 4 के अंतर्गत जो भी ये रिपोर्ट तैयार होगी वो रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर के द्वारा रिपोर्ट तैयार की गई है और वो अन्वेषण के लिए, मतलब इन्वेस्टिगेशन के लिए उस मजिस्ट्रेट को भेजा जाएगा जो Section- 173 में निर्दिष्ट मजिस्ट्रेट है, जो कि सबसेक्शन 5 और पार्ट क में निर्दिष्ट दस्तावेजों के रूप में भेजा जाएगा। इसके सबसेक्शन 7 के अंतर्गत क्लियर रूप से ये बोला गया है कि जो भी ये रिपोर्ट तैयार होगी इस सेक्शन के अंतर्गत वो स्त्री की सहमति के बिना तैयार नहीं की जाएगी। मतलब इसमें संपूर्ण रूप से स्त्री की सहमति थी या फिर उसके जो भी परिजन थे उसकी सहमति से ही मेडिकल एग्जामिनेशन हुआ है।
हम देखेंगे Section 165 पुलिस अधिकारी द्वारा तलाशी। इस सेक्शन के सबसेक्शन वन के अंतर्गत जो भी पुलिस थाने का जो एसएचओ है या फिर कोई भी पुलिस ऑफिसर है, उसके पास में एक पर्याप्त आधार है कि कोई उसकी सीमा के अंतर्गत कोई एक ऐसी चीज़ है जिसका इन्वेस्टिगेशन करना बहुत ज़रूरी है, तो वो क्या करेगा, बिना किसी विलंब के वो तलाशी लेने के लिए चला जाएगा और लेने जाने से पहले वो उन कारणों को लेखाबद्ध करेगा, रिटर्न नोट करेगा कि किस चीज़ की तलाशी लेनी है, किस जगह पर लेनी है, उसके बाद वो अपनी सीमाओं के अंदर तलाशी लेने के लिए चला जाएगा। के सबसेक्शन टू के अंतर्गत, सबसेक्शन वन के अंतर्गत यदि कार्यवाही प्रोसीडिंग करनी है, यदि पुलिस अधिकारी उसके पास पर्याप्त साधन है तो वो स्वयं ही जाकर वो तलाशी लेगा। साथ ही यदि इसके सबसेक्शन तीन के अंतर्गत क्या कह रहा है, अगर वो स्वयं नहीं जा पा रहा वो अधिकारी, तो वो क्या करेगा, अपने एक अधीनस्थ अधिकारी को यह कार्यभार सौंपेगा कि वो उस जगह पर जाए जिस चीज़ की तलाशी लेनी है, तो वह उस चीज़ को रिटर्न आदेश देगा उसे कि वहाँ पर जाओ और जाके उस जगह की तलाशी लो। इसके सबसेक्शन फोर के अंतर्गत जो भी तलाशी या वारंट के जो भी उपबंध है वो Section हंड्रेड के साधारण उपबंधों के अधीन ही तलाशी ले लिए जाने के लिए लागू होंगे। सेक्शन के सबसेक्शन फाइव के अंतर्गत क्या कहता है, सबसेक्शन वन और सबसेक्शन तीन के अधीन जो भी ये अभिलेख या प्रतियां जो तत्काल ही मजिस्ट्रेट के पास में भेज दी जाएगी, जो भी इन्वेस्टिगेशन हुआ है उस अपराध के संबंध में, जो भी मजिस्ट्रेट है जो भी इन्वेस्टिगेशन में इन्वॉल्व है उसे वो तत्काल भेज दी जाएगी। साथ ही जिस जगह की तलाशी ले गई है उसका जो मेन ऑनर है उसको भी एक आवेदन में ये एक प्रतिलिपि जो मजिस्ट्रेट के द्वारा निःशुल्क रूप में भेज दी जाएगी। हम देखेंगे Section 166 पुलिस थाने का एसएचओ कब किसी अन्य अधिकारी से तलाशी वारंट जारी करने की अपेक्षा कर सकता है। सेक्शन के सबसेक्शन वन के अंतर्गत क्या कह रहा है, जो पुलिस थाने का जो एसएचओ है या फिर सब इंस्पेक्टर है वो किसी इन्वेस्टिगेशन के लिए किसी दूसरे पुलिस थाने के जो एसएचओ है या सब इंस्पेक्टर है उसे उसी के ही स्थान में जहाँ की उसकी सीमाओं पे अधिकारिता है वहाँ पर सर्च के लिए, तलाशी के लिए वो आदेश दे सकता है, बोल सकता है कि तलाशी ली जानी है अगर उसने अपने जिला में वो तलाशी ले ली है तो। इसके सबसेक्शन टू में क्या कहता है, वो अधिकारी के द्वारा जो भी तलाशी ली जाएगी वो Section 165 के उपबंधों के अनुसार वो क्या करेगा, कार्रवाई करेगा। यदि कोई चीज उसे मिलती है तलाशी के दौरान तो वो क्या करेगा, उसे अधिकारी के पास में भेज देगा जिसने उस तलाशी के लिए उसे आदेश दिया था। इस सेक्शन के सबसेक्शन तीन के अंतर्गत बहुत इंपॉर्टेंट बात ये बोला है कि यदि जो, जो, जो पुलिस थाने का जो एसएचओ है उसे ये लग रहा है कि अगर वो ये इस कार्य के लिए यदि वो दूसरे जिले के जो एसएचओ है या सब इंस्पेक्टर है उसे अगर ये कार्यभार सौंपता है और इस संबंध में यदि ये विलंब हो जाता, देर हो जाता है इन्वेस्टिगेशन में, हो सकता है कि जो भी साक्ष्य होंगे, सबूत होंगे, उसे छुपा दिया जा सकता, मिटा दिया जा सकता है। तो ऐसे में उस जो जिले के जो पुलिस अधिकारी होते हैं, एसएचओ होते हैं, उसे ये अधिकार होगा कि वो उस दूसरे जिले के अंदर में Section 165 के उपबंधों के अधीन जाकर तलाशी ले सकता है और वो तलाशी भी ऐसी ही लेगा जैसे कि वो अपने थाने, अपनी सीमाओं के अंदर ले रहा हो।
इसके सबसेक्शन 4 के अंदर क्या बोल रहा है, कोई भी अधिकारी वो सबसेक्शन 3 के अधीन में जो भी तलाशी की, क-, करना है जिस भी जगह पर, तो वो क्या करेगा, इमीडिएटली वहाँ के पुलिस थाने के जो एसएचओ होगा उसको इमीडिएटली ये सूचना भेजेगा कि उसकी सीमा के अंदर में कहाँ पर तलाशी लेना है, और ये जो तलाशी लेना है वो Section- 100 के अधीन तलाशी की जो सूची तैयार की गई है उसकी एक प्रति भी वो भेजेगा। और जो भी अपराध वहाँ पर होना है या फिर मजिस्ट्रेट के पास में जो Section- 165 के सबसेक्शन 1 और सबसेक्शन 3 में जो निर्दिष्ट अभिलेख की जो प्रति जो भेजा गया है वो भी उसी के साथ में होगी। इसके सबसेक्शन 5 के अंतर्गत जिस भी स्थान की तलाशी हो रही है तो उसका जो भी ऑनर्स होगा, अगर वो आवेदन कर रहा है कि उसे भी उसकी प्रतिलिपि चाहिए तो मजिस्ट्रेट के द्वारा सबसेक्शन 4 के अधीन निःशुल्क उस प्रतिलिपि को उस व्यक्ति को भेजा जाएगा। नेक्स्ट हम देखेंगे Section- 166 ए, भारत के बाहर किसी देश या स्थान में अन्वेषण के लिए सक्षम पदाधिकारी को अनुरोध पत्र। इसके सबसेक्शन 1 के अंतर्गत क्या कह रहा है, यदि किसी क्राइम के संबंध में इन्वेस्टिगेशन चल रहा है तो जो भी इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स होता है वो रिक्वेस्ट करेगा जो भी पुलिस थाने का अधिकारी होता है कि हमारे इंडिया से बाहर भी कोई एक ऐसा देश है जहाँ पर कि वो एविडेंस हो सकता है। तो ऐसे में क्या करेगी, जो भी हमारे यहाँ की क्राइम कोर्ट होती है वो उस देश के उस स्थान के जो पदाधिकारी होंगे उससे ये रिक्वेस्ट करेगी कि हमारी प्रोसीडिंग के लिए आपके कंट्री में हमारा एक साक्ष्य उपलब्ध है, तो वैसे साक्ष्य वैसे व्यक्ति की एक मौखिक एग्जामिनेशन करेंगे और जो भी तथ्य या परिस्थिति के बारे में वो जानता है वह उस परीक्षा में एग्जामिनेशन में उसको पूरा लिखा जाएगा कि वो उसके पास क्या-क्या एविडेंस है। अगर उसके पास कोई दस्तावेज या कोई चीज़ भी है तो उससे वो रिक्वेस्ट करेंगे कि वो जो भी उसके कब्जे में है वो दस्तावेज वो चीज़ वो हमें सौंप दे। और इसके संबंध में जो भी उस कंट्री का जो भी कोर्ट है वो सारी प्रतिलिपि को लेगा और लेके जो इंडिया की जो कोर्ट होगी उसे वह भेजेगा जिस भी कोर्ट ने आवेदन किया था उन, उस कंट्री से। इसके सबसेक्शन 2 के अंतर्गत क्या कहा जा रहा है कि जो भी रिक्वेस्ट तैयार किया जाएगा उस कंट्री के लिए उसको उसको किसके बेस पे तैयार किया जाएगा, जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट जो भी विनिर्दिष्ट करेगी जो भी बताएगी उसके बेस पे करेंगे। साथ ही इसके सबसेक्शन 3 में क्या बोल रहा है, Section- 1 और सबसेक्शन 2 के अधीन जो भी अभिलिखित प्रत्येक ऐसे एविडेंस जो भी वो व्यक्ति के द्वारा लिया गया बयान, प्रत्येक दस्तावेज और प्रत्येक जो भी चीज होगी मटेरियल मिलेगा वो इस चैप्टर के अधीन अन्वेषण के दौरान इन्वेस्टिगेशन के दौरान संग्रहित साक्ष्य माना जाएगा, वो एक एविडेंस कॉपी होगा। नेक्स्ट हम देखेंगे Section- 166 बी, भारत के बाहर किसी देश या स्थान से भारत में अन्वेषण के लिए किसी न्यायालय या पदाधिकारी को अनुरोध पत्र। अभी हमने पहले के सेक्शन में क्या देखा कि भारत से कोई आवेदन पत्र अनुरोध पत्र जा रहा था, अब क्या हो रहा है, भारत में कोई एक अनुरोध पत्र आ रहा है भारत के बाहर किसी अन्य देश से। तो इसके सबसेक्शन 1 के अंतर्गत क्या कह रहा है, ऐसे में जो भी अनुरोध पत्र आ रहा है उसमें केंद्र सरकार यदि चाहे, अगर उचित समझे तो केंद्र सरकार इसमें क्या संलग्न कर सकती है? जो भी चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट है या चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट या सब मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट या जुडिशियल मजिस्ट्रेट होती है, उसे यह निमित्त नियुक्त करती है जो अग्रसित कर सकती है कि उस व्यक्ति को वो सम्मन करेगा और उसके द्वारा जो भी स्टेटमेंट रिकॉर्ड किया गया है या जो भी दस्तावेज या जो भी चीज़ उसके पास है वह उसे लेकर आएगा कोर्ट में। और क्या संलग्न करती है कि उस पत्र को इन्वेस्टिगेशन के लिए किसी पुलिस ऑफिसर्स को भेज सकेगा और जो भी रूल्स होगी, जो भी रीति होगी अपराध के इन्वेस्टिगेशन के लिए वो उसे करेगा। किस प्रकार से इन्वेस्टिगेशन होगा? जैसे कि वो भारत में ही वो क्राइम हुआ है। सेक्शन के सबसेक्शन 2 में क्या कह रहा है, जो सबसेक्शन 1 के अधीन जितने भी एविडेंस कलेक्ट किए गए हैं, चाहे वो प्रतिलिपि हो, कोई चीज हो, जो भी मजिस्ट्रेट या फिर पुलिस ऑफिसर्स ने रिसीव किया है, जैसा कि जो अन्य देश के जो भी न्यायालय है या पदाधिकारी ऑफिसर्स ने अनुरोध पत्र में भेजा था, तो ऐसे में जो भी केंद्र सरकार होगी वो विधि के नियम के अनुसार जो भी उसकी रीति है वो जो भी उचित समझे उसके अनुसार वो आगे उसे प्रोसीडिंग करेगी। नेक्स्ट सेक्शन हम देखेंगे Section- 167, जब 24 घंटे के अंदर अन्वेषण इन्वेस्टिगेशन पूरा ना किया जा सके तब का प्रक्रिया। इस सेक्शन के सबसेक्शन 1 के अंतर्गत क्या क्या है, अगर किसी व्यक्ति को अरेस्ट किया गया है और कस्टडी में रखा गया है और इन्वेस्टिगेशन जो है वो Section- 57 के द्वारा यदि 24 घंटे के अंदर पूरा नहीं किया जाता है तो ऐसे में जो भी इंफॉर्मेशन उस व्यक्ति के एक्यूज्ड पर्सन के संबंध में जो भी मिला है, अगर वो लग रहा है कि वो बहुत ही मतलब सही है, तो ऐसे में जो भी उस पुलिस थाने का एस एच ओ अधिकारी होगा या इन्वेस्टिगेट ऑफिसर्स होगा या फिर उप निरीक्षक not below the rank of sub inspector, वो क्या करेगा, जो भी उसके नज़दीकी मजिस्ट्रेट होंगे इस मामले के संबंध में जो भी उसने डायरी में नोट किया है उसकी एक प्रतिलिपि भेजेगा, साथ ही उस एक्यूज्ड पर्सन को भी उस मजिस्ट्रेट के पास भेजेगा। सेक्शन के सबसेक्शन 2 में क्या कहता है, जिस मजिस्ट्रेट के पास में उस एक्यूज्ड पर्सन को भेजा गया है, अगर वो इस मामले के संबंध में यदि किसी प्रकार का उसके पास में पावर नहीं है तो ऐसे में उस व्यक्ति को जो मजिस्ट्रेट होगा जैसा भी वो ठीक समझे, कुल मिलाकर वो 15 दिन से अधिक के लिए वो कस्टडी में नहीं रख सकता है, और लेकिन उसे समय समय पर क्या है उसे बुला सकता है उस मामले के संबंध में जिस मामले के लिए उसे गिरफ्तार किया गया है। और साथ ही वो जो भी एक्यूज्ड पर्सन होगा उसे उस मजिस्ट्रेट के समक्ष भेजा जाएगा या भेजा जाने का निर्देश वो मजिस्ट्रेट देगा जिसके पास में ये अधिकारिता है उस प्रोसीडिंग के संबंध में। इस सेक्शन के सबसेक्शन 3 के अंतर्गत जो भी व्यक्ति को, जो भी एक्यूज्ड पर्सन को पुलिस कस्टडी के अंदर में रखा गया है तो मजिस्ट्रेट इसके संबंध में पर्याप्त कारण को रिटर्न नोट में देगा।
इसमें सबसेक्शन 4 के अंतर्गत जो मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट के अलावा कोई भी ऐसा मजिस्ट्रेट जो ऐसे आदेश दे तो आदेश की एक प्रतिलिपि आदेश देने के अपने कारणों को, कारणों के सहित वो क्या करेगा, चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट को भेजेगा। इस सेक्शन के सबसेक्शन 5 के अंतर्गत यदि संबंध मामलों के रूप में अगर मजिस्ट्रेट के द्वारा कोई प्रोसीडिंग या कोई इन्वेस्टिगेशन चल रहा है और किसी एक्यूज्ड पर्सन को अरेस्ट करके रखा गया है, अगर छः माह की अवधि तक अगर वो समाप्त नहीं होता है तो मजिस्ट्रेट क्या करती है, उस अपराध के संबंध में जो भी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है उसे रोकने का आदेश करेगी। और जो भी अन्वेषण करने वाला जो भी अधिकारी या मजिस्ट्रेट है उसके पास में कोई भी प्रूफ कारण नहीं आता है, अगर प्रूफ कारण आता है कि नहीं प्रोसीडिंग को और छः माह तक आगे चलाना है तो इसके लिए विशेष कारणों का होना आवश्यक है। सबसेक्शन 6 के अंतर्गत क्या कहता है, जो भी सबसेक्शन 5 के अधीन में जो भी अपराध है, जो भी इन्वेस्टिगेशन है, अगर उसे रोकने का आदेश दिया गया है और जो सेशन कोर्ट है उससे अगर आवेदन मिल रहा है कि नहीं, उसके पास एक पर्याप्त कारण है कि नहीं अपराध का जो भी कार्रवाई या प्रोसीडिंग है या इन्वेस्टिगेशन है वो आगे चलना चाहिए, तो जो भी सबसेक्शन 5 के अधीन जो भी आदेश दिया गया था वो जो सेशन कोर्ट होती है वो उस आदेश को रद्द कर सकती है और ये निर्देश दे सकती है कि जमानत या अन्य किसी मामलों के संबंध में उस व्यक्ति को जो भी है रिहा किया जा सकता है या फिर उसे समय-समय पर कोर्ट में आगे प्रोसीडिंग के लिए, अन्वेषण के लिए बुलाया जा सकता है। नेक्स्ट हम देखेंगे Section- 168 अधीनस्थ पुलिस अधिकारी द्वारा अन्वेषण की रिपोर्ट। जब कोई भी अधिकारी, अधीनस्थ पुलिस अधिकारी जो होता है इस चैप्टर के अधीन यदि कोई इन्वेस्टिगेशन करता है तब वह उस इन्वेस्टिगेशन के परिणाम की जो भी रिपोर्ट होगी वह पुलिस थाने के एसएचओ को करेगा। नेक्स्ट सेक्शन हम देखेंगे Section- 169 जब साक्ष्य अपर्याप्त हो तब अभियुक्त को छोड़ा जाना। इस सेक्शन के अंतर्गत क्या बोला, इस चैप्टर के अधीन में जो भी इन्वेस्टिगेशन किया गया है तो पुलिस थाने के जो भी एसएचओ है वो उसे अगर ये लग रहा है कि उसके पास पर्याप्त एविडेंस नहीं है या फिर जो भी वो डाउट कर रहा है उसके पास में पर्याप्त बेस्ड नहीं है उस डाउट को करने के लिए, तो और जो भी एक्यूज्ड पर्सन है और उसे मजिस्ट्रेट के पास भेजना वेस्ट है, तो ऐसे में जो भी अधिकारी होगा वो ऐसे दशा में उस व्यक्ति को क्या बोलेगा, बॉन्ड रिलीज करने के लिए बोलेगा और वो क्या करेगा, उसे विथ श्योरिटी या विदाउट श्योरिटीज जो है वो उसे छोड़ देगा और जब जब वो बोलेगा कि उसे पेश होना है, हाजिर होना है, तब वो हाजिर होगा और मजिस्ट्रेट के सामने में वो उसे लेके जाएगा, जैसा कि पुलिस रिपोर्ट में उस अपराध के संबंध में जो भी दिया गया है। और अगर उसकी ज़रूरत जब भी पड़ेगी इन्वेस्टिगेशन के लिए, इंक्वायरी के लिए, तब उसे उस, उसे आना पड़ेगा और उसे सशक्त किया जा सकता है। नेक्स्ट हम Section- 170 देखेंगे, जब साक्ष्य पर्याप्त है तब मामलों का मजिस्ट्रेट के पास भेज दिया जाना। इसके सबसेक्शन 1 के अंतर्गत क्या कह रहा है, जो भी पुलिस थाने का एसएचओ है उसके पास में पर्याप्त एविडेंस है और पर्याप्त प्रूफ कॉपी भी है जो भी पुलिस की रिपोर्ट में लिखा गया है उस अपराध के संबंध में, तो ऐसे में उस व्यक्ति को मजिस्ट्रेट के समक्ष भेज दिया जाएगा और यदि वो जो भी क्राइम किया है अगर वो जमानती है तो उसे जमानत दिया जाएगा, यदि सिक्योरिटी लेना है तो वो सिक्योरिटी भी उससे लिया जाएगा और मजिस्ट्रेट जो भी है उसे हाजिरी के लिए जब भी बुलाएगा उसे मजिस्ट्रेट के समक्ष जाना होगा या मजिस्ट्रेट जब भी निर्देश देगा तभी उसे जाना होगा। अगर वो निर्देश लेट से देता है तो जो भी उसके दिन प्रतिदिन जो भी उसके हाजिरी अटेंडेंस है उसके लिए वो सिक्योरिटी लेगा। इसमें सबसेक्शन 2 के अंतर्गत जब पुलिस थाने का जो एसएचओ है जब उस एक्यूज्ड पर्सन को मजिस्ट्रेट के पास में भेजता है तो वो उसके साथ में वो जो सिक्योरिटी जो भी उससे ली है वो भी भेजेगा, साथ में जो भी उसके संबंध में दस्तावेज या जो भी डॉक्यूमेंट्स है वो भी उस, उसे भेजेंगे। यदि कोई परिवादी है जिसके थ्रू से वो इन्फॉर्मेशन रिसीव्ड हुई है उस मामले के संबंध में तो उस व्यक्ति को भी मजिस्ट्रेट के समक्ष भेजा जाएगा और मजिस्ट्रेट जो उस व्यक्ति को ये आदेश देगा कि वो बॉन्ड एग्जीक्यूट करे। इस सेक्शन के सबसेक्शन 3 के अंतर्गत जो भी बॉन्ड एग्जीक्यूट किया जाएगा चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट को, तो उस बॉन्ड के अंदर में उस कोर्ट का भी उल्लेख होगा जिस कोर्ट में जांच और विचारण के लिए ये मामला चलेगा। तब ऐसी जो निर्देश है ये उन व्यक्तियों को भी दे दी जाएगी जिसने कि यह सूचना दिया था कंप्लेंट के संबंध में, और उससे संबंधित व्यक्ति को भी दे दी जाएगी। इस सेक्शन के सबसेक्शन 4 के अंतर्गत वो ऑफिसर जिसकी उपस्थिति में वो बॉन्ड एग्जीक्यूट किया गया है उस बॉन्ड का एक कॉपी है वो उन व्यक्तियों को भी देगा जिसने यह बॉन्ड एग्जीक्यूट किया है, और उसका जो मेन बॉन्ड कॉपी है वो अपनी रिपोर्ट के साथ मजिस्ट्रेट के पास में भेजेगा। नेक्स्ट सेक्शन हम देखेंगे Section- 171, परिवादी और साक्षियों से पुलिस अधिकारियों के साथ जाने की अपेक्षा ना किया जाना और उनका अवरुद्ध ना किया जाना। इस सेक्शन के अंदर क्या कहा गया है, जिसने भी उस अपराध के संबंध में इंफॉर्मेशन दी है वो और जो विटनेस है वो अगर कोर्ट जा रहा है तो उसे पुलिस अधिकारी के साथ जाने के लिए किसी प्रकार का ज़बरदस्ती ना किया जाए या जो ज़बरदस्ती ना किया जाए या किसी प्रकार की उन्हें हानि ना पहुंचाई जाए कि उनके साथ चलने के लिए मजबूर ना किया जाए और किसी भी प्रकार का जो भी प्रतिभूति सिक्योरिटीज़ है वो उनसे ना लिया जाए जो भी उन्होंने बॉन्ड रिलीज़ किया है उसके अलावा। इसके अंतर्गत प्रोवाइजो में क्या कहा गया, अगर किसी प्रकार का जो परिवादी है या फिर जो भी विटनेस है अगर वो Section- 170 के अंतर्गत यदि बॉन्ड एग्जीक्यूट करने के लिए मना कर रहा है तो उसे जो पुलिस का जो एसएचओ होता है, अधिकारी जो होता है, वो क्या करेगा, मजिस्ट्रेट के पास में कस्टडी में उसे भेज देगा। और मजिस्ट्रेट उसे अपनी कस्टडी में कब तक रहेगा, जब तक कि वो बॉन्ड एग्जीक्यूट नहीं कर देता है और इस मामले का जब तक प्रोसीडिंग पूरा फिनिश नहीं हो जाता है तब तक वो उसे अपनी कस्टडी में रखेगा। नेक्स्ट हम देखेंगे Section- 172 अन्वेषण में कार्रवाइयों की डायरी।
इस सेक्शन के सबसेक्शन वन के अंतर्गत जो भी पुलिस ऑफिसर्स होता है वो जो भी इन्वेस्टिगेशन करता है तो वो अपनी जो भी प्रोसीडिंग करेगा डे टू डे वो उस डायरी में लिखेगा कि उसे कहाँ से इन्फॉर्मेशन मिली है, किस समय में मिली है और इन्वेस्टिगेशन कब प्रारंभ किया, इन्वेस्टिगेशन कब समाप्त हुआ है, वह किस स्थान पर गया था और इन्वेस्टिगेशन के लिए जो भी परिस्थितियाँ जो भी है विवरण वो सब उस डायरी में वो लिखेगा। इस प्रकार की डायरी को Section- 161 के अधीन में केस डायरी के नाम से जाना जाता है। साथ ही उस डायरी जो है उस पर एक वॉल्यूम होगा और ड्यूली पेजिनेटेड होगा। सेक्शन टू के अंतर्गत यदि कोर्ट को ये लग रहा है कि वो एक एविडेंस के रूप में है वो डायरी, तो ऐसे में वो प्रोसीडिंग के लिए, इंक्वायरी और ट्रायल के लिए उस डायरी को कोर्ट में मंगा सकती है। सबसेक्शन तीन के अंतर्गत जो भी एक्यूज्ड पर्सन है या उसके संबंध में जो भी रिलेटिव्स है उसके, उस डायरी को मांगने के कोई भी राइट्स नहीं रखते हैं, वो केवल उन्हें देख सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी वो कोर्ट पे दिखाई जा चुकी है। और जो भी पुलिस अधिकारी जिसके द्वारा वो लिखा गया है वो अपनी स्मृति को ताज़ा रखने के लिए उसे अपने उपयोग में लेते हैं। तो और ये जो डायरीज होती है वो कोर्ट इसलिए रखती है कि जो पुलिस अधिकारी वो सच बोल रहा है कि नहीं। तो ये भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की जो धारा 161 या धारा 145 के उपबंध लागू होते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे Section- 173 अन्वेषण के समाप्त हो जाने पर पुलिस अधिकारी की रिपोर्ट। इस सेक्शन के सबसेक्शन वन के अंतर्गत जो भी इन्वेस्टिगेशन होगा वो बिना किसी विलंब के पूरा किया जाएगा। अगर आईपीसी के Section- 376 के समस्त सेक्शन के अंतर्गत यदि अपराध के संबंध में इन्वेस्टिगेशन हुआ तो इन्वेस्टिगेशन तारीख से जो भी एसएचओ को इन्फॉर्मेशन मिली थी वो दो मास तक के अंदर में पूरा कर लिया जाएगा। के सबसेक्शन टू के अंतर्गत जब इन्वेस्टिगेशन पूरा कर लिया जाता है उस एसएचओ के द्वारा, तो वो क्या करेगा, जो ये पुलिस की जो रिपोर्ट है उसमें वो उस क्राइम के संबंध में समस्त इन्फॉर्मेशन उस मजिस्ट्रेट जो कि उस क्राइम की का प्रोसीडिंग को हैंडल कर रहा है वो क्या करेगा, स्टेट गवर्नमेंट को एक रिपोर्ट भेजेगा। उस रिपोर्ट में वो क्या क्या डालेगा, पक्षकारों के नाम, इत्तिला का स्वरूप, मामलों की परिस्थितियों से परिचित प्रत्येक व्यक्तियों के नाम, क्या कोई अपराध किया गया है या प्रतीत होता है, यदि प्रतीत होता है तो किसके द्वारा होता है, क्या अभियुक्त गिरफ्तार कर लिया गया है, क्या वो अपने जो भी बॉन्ड है उसे छुड़ा दिया है या छोड़ दिया गया है, या फिर बॉन्ड जो है वो एग्जीक्यूट कर रहा है, या फिर कोई श्योरिटी दिया है, विद श्योरिटी भी दिया है, विदाउट श्योरिटी भी दिया है, क्या वो Section- 170 के अधीन अभिरक्षा में कस्टडी में भेजा जा चुका है, या फिर आईपीसी की जो भी सेक्शन है 376 के संबंध में वो जो उसके अंतर्गत कोई अगर महिला है उसकी मेडिकल एग्जामिनेशन हुआ है कि नहीं, यह सारी बातें रिपोर्ट में संलग्न की जाती है। इसमें साथ ही उस व्यक्ति को भी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा प्रोसीडिंग के संबंध में, जिस व्यक्ति ने सर्वप्रथम ये इन्फॉर्मेशन दिया था क्राइम के संबंध में। इस सेक्शन के सबसेक्शन तीन के अंतर्गत जो भी Section- 158 के अधीन यदि कोई सुपेरियर ऑफिसर्स नियुक्त किया जाता है तो ऐसे ऑफिसर जो होते हैं वो स्टेट गवर्नमेंट के जो जर्नल्स और द स्पेशल ऑर्डर का निर्देश देती है, तो वो अधिकारी जो होता है जब तक कि मजिस्ट्रेट का ऑर्डर नहीं आ जाता है वो भी थाने के जो एसएचओ होते हैं उनको ये निर्देश दे सकती है कि वो इन्वेस्टिगेशन को और आगे रखे।
इस सेक्शन के सबसेक्शन 4 के अंतर्गत यदि मजिस्ट्रेट को जो भी रिपोर्ट भेजी गई होती है, अगर ऐसा लग रहा है कि जो एक्यूज्ड पर्सन को बॉन्ड के बेस पर छोड़ दिया गया है, तो मजिस्ट्रेट जो होती है वो बॉन्ड के डिस्चार्ज के लिए आदेश कर सकता है जैसा कि वो ठीक समझे। सेक्शन के सबसेक्शन 5 के अंतर्गत यदि जो रिपोर्ट है वो Section- 170 लागू होती है उस पर, तो पुलिस जो अधिकारी होता है वो मजिस्ट्रेट को रिपोर्ट के साथ निम्नलिखित बातें भेजेगा, जैसे कि वो सारे दस्तावेजों की इन्फॉर्मेशन भेजेगा मजिस्ट्रेट को, मजिस्ट्रेट को, और साथ ही वो उन विटनेसों की भी इंफॉर्मेशन भेजेगा जिनका कि एग्जामिनेशन लेना है। इस सेक्शन के सबसेक्शन 6 के अंतर्गत जो भी पुलिस ऑफिसर्स होते हैं, अगर उसे लग रहा है इस प्रोसीडिंग्स के लिए एक्यूज्ड पर्सन्स को कोर्ट में आना आवश्यक नहीं है, तो ऐसे में उससे हो सकता है कि पब्लिक को किसी प्रकार का प्रॉब्लम्स हो सकता है, तो ऐसे में वो उस भाग को दर्शित करेगा कि जो भी अभियुक्त को उस कोर्ट प्रोसीडिंग के संबंध में जो भी कॉपी या प्रतिलिपि दी गई है उसमें से वो चीज़ें निकाल दी जाए। तो इसके संबंध में वो मजिस्ट्रेट को एक नोट लिखेगा कि ये कथन उस जगह से निकाल दिया जाए। इसके सबसेक्शन 7 के अंतर्गत यदि अन्वेषण करने वाला जो भी पुलिस ऑफिसर्स है ऐसा करने के लिए वो सुविधापूर्ण समझता है, तो वह सबसेक्शन 5 में निर्दिष्ट सभी दस्तावेजों की प्रतियां जो है वो एक्यूज्ड को दे सकता है। इसके सबसेक्शन 8 में क्या बोल रहा है कि इस सेक्शन के अंतर्गत जो भी सबसेक्शन 2 के अधीन में मजिस्ट्रेट को यदि रिपोर्ट भेज दी गई है तो उसके पश्चात इन्वेस्टिगेशन को आगे नहीं समझी जाएगी। यदि इन्वेस्टिगेशन पर जो पुलिस थाने का जो भी एसएचओ अधिकारी होता है वो अगर मौखिक या दस्तावेज जो भी प्रूफ उसे मिले हैं वहाँ ऐसे अगर किसी एविडेंस के संबंध में अतिरिक्त रिपोर्ट अगर वो मजिस्ट्रेट को विहित रूप में भेजिएगा तो सबसेक्शन 2 से सबसेक्शन 6 तक के जो भी उपबंध होंगे ऐसी रिपोर्ट या रिपोर्ट के बारे में जहाँ तक हो सके ऐसे लागू होंगे जैसे भी वो सबसेक्शन 2 के अधीन भेजी गई रिपोर्ट के संबंध में लागू होते हैं। नेक्स्ट सेक्शन हम देखेंगे 174, आत्महत्या आदि पर पुलिस का जांच करना और रिपोर्ट देना। इस सेक्शन के सबसेक्शन 1 के अंतर्गत जो भी एसएचओ है, जो भी स्टेट गवर्नमेंट द्वारा एम्पावर्ड यदि कोई पुलिस ऑफिसर है, अगर उसे किसी प्रकार की इन्फॉर्मेशन मिलती है कि ये कोई व्यक्ति है जिसने आत्महत्या कर ली है या किसी एक व्यक्ति द्वारा अन्य व्यक्ति का मृत्यु कारित हुआ है या फिर जीव जंतु के द्वारा किया गया है या किसी यंत्र के द्वारा किया गया है या दुर्घटना से मर गया है, अगर कोई व्यक्ति ऐसी परिस्थिति में मरा है कि संदेह करना उचित है, तो ऐसे में उस अपराध के संबंध में जो भी व्यक्ति है निकटतम में जो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट होगा उसे वह तुरंत ही यह इन्फॉर्मेशन देगा और जो भी स्टेट गवर्नमेंट नियम बनाए हैं वहाँ के, तो जो भी जो भी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होगा या सब डिविजनल मजिस्ट्रेट होगा वो जनरल और स्पेशल ऑर्डर पारित करेगा इसके संबंध में कि उस स्थान पर जाएंगे और उस मृतक व्यक्ति जो है उसके शरीर का इन्वेस्टिगेशन करेंगे और वहाँ के जो पड़ोस के जो नेबर्स होंगे उनमें से दो या दो से अधिक नेबर्स को बुलाएंगे और जो भी वहाँ का रिपोर्ट, जो भी उस व्यक्ति के शरीर पे घाव लगे हुए हैं, जो भी चिन्ह मिले हैं या एविडेंस मिला है, उन सबको वो नोटेट करेंगे उस व्यक्ति के संबंध में। सबसेक्शन 2 के अंतर्गत क्या कह रहा है कि जो भी पुलिस अधिकारी रिपोर्ट तैयार करेगा वहां पर उपस्थित जितने भी साक्ष्य होंगे उनके हस्ताक्षर उसमें लिए जाएंगे और जो भी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या सब डिविजनल मजिस्ट्रेट होगा उन्हें वो तत्काल भेज दिया जाएगा। सबसेक्शन 3 बोलता है कि अगर ये जो मामला है, अगर किसी स्त्री के उसके विवाह की तारीख से 7 वर्ष के भीतर अगर उसने आत्महत्या अगर किया है या फिर वो जो स्त्री है वो 7 वर्ष के भीतर ऐसी परिस्थितियों में मृत्यु उसकी हो जाती है कि वहाँ पर कुछ डाउट उत्पन्न होता है, तो अन्य व्यक्ति ने ऐसे व्यक्ति के संबंध में कोई अपराध किया है या फिर कोई वो जो स्त्री है वो विवाह के 7 वर्ष के भीतर ही मृत्यु से संबंधित हो जाती है और उस स्त्री के किसी रिश्तेदार ने ये ये निवेदन किया है जांच के संबंध में, या फिर मृत्यु के कारण का कोई संदेह है कि वो अचानक से कैसे मर गए हैं, या फिर कोई कारण पुलिस अधिकारी को लग रहा है कि नहीं इन्वेस्टिगेशन किया जाना चाहिए। अब ऐसे नियमों के अधीन रहते हुए जो भी स्टेट गवर्नमेंट जो भी रूल्स बनाए हैं तो जो पुलिस अधिकारी उसे फॉलो करेगा और वो उस डेड बॉडी को ले जाने के लिए देखेगा कि उसे कितने दूरी तक लेके जाना है, जिससे कि वो शरीर जो है किसी प्रकार का खराब ना हो, क्योंकि उसका मेडिकल एग्जामिनेशन किया जाना है और जो भी एग्जामिनेशन होगा वो रजिस्ट्रीकृत मेडिकल्स हॉस्पिटल्स गवर्नमेंट के द्वारा ही किया जाएगा। सेक्शन 4 के अंतर्गत कुछ मजिस्ट्रेट होते हैं जिन्हें इस प्रकार का पावर्स दिया गया है कि इस प्रकार की जो भी मृत्यु कारित हुई है उसके संबंध में वे प्रोसीडिंग कर सकते हैं, जैसे कि district magistrate, sub divisional magistrate या स्टेट गवर्नमेंट या डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो स्पेशलाइज्ड होते हैं या फिर एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट। नेक्स्ट हम देखेंगे Section- 175 व्यक्तियों को सम्मन करने की शक्ति। सेक्शन के सबसेक्शन 1 के अंतर्गत जो भी Section- 174 के अधीन में प्रोसीडिंग करने वाला जो भी पुलिस अधिकारी होता है, ये दो या दो से अधिक व्यक्तियों को इन्वेस्टिगेशन के प्रोसेस के लिए वो क्या कर सकता है, ऑर्डर इन राइटिंग सम्मन कर सकता है। अगर उसे लग रहा है कि उन व्यक्तियों को उस मामलों के संबंध में पर्याप्त इंफॉर्मेशन है और वो उन व्यक्तियों को कोर्ट में हाजिर होने के लिए बोल सकता है और उन व्यक्तियों से वो कई प्रकार के सवाल भी कर सकता है जो कि उस इन्वेस्टिगेशन के लिए जरूरी हो, तब उन व्यक्तियों को उन सवालों के सही सही उत्तर देने के लिए मजबूर होना पड़ता है। इस सेक्शन का सबसेक्शन 2 क्या कह रहा है, जो भी क्राइम हुआ है अगर उसके जो भी एविडेंस है, अगर Section- 170 लागू है या प्रकट नहीं होता है तो ऐसे में जो भी पुलिस अधिकारी होता है वो उस व्यक्ति को मजिस्ट्रेट या कोर्ट में हाजिर होने के लिए विवश नहीं करे। नेक्स्ट सेक्शन देखेंगे Section- 176 मृत्यु के कारण की मजिस्ट्रेट द्वारा जांच। इस सेक्शन का सबसेक्शन 1 क्या कह रहा है कि Section- 174 ये एक पावर देता है उस मजिस्ट्रेट को जो कि मृत्यु समीक्षा कर सकेगा और वो मृत्यु समीक्षा जब करेगा तो उसे वो सारी पावर्स होगी जो कि एक पुलिस अधिकारी को अन्वेषण करने के लिए दिया जाता है। इन परिस्थितियों में मृत्यु समीक्षा होती है जब कोई व्यक्ति मर जाता है या गायब हो जाता है या फिर किसी स्त्री के साथ में रेप जैसी हादसे होते हैं।
इस प्रकार का अपराध अगर कोई व्यक्ति या फिर किसी स्त्री के द्वारा होता है तो वो पुलिस के कस्टडी में हो सकते हैं या फिर मजिस्ट्रेट की कस्टडी में हो सकते हैं या फिर जो भी कोर्ट जो होती है किसी व्यक्ति को नियुक्त करती है कि वो उसे कस्टडी में रखे, तो ऐसे में वो जो रिपोर्ट तैयार होती है वो पुलिस अधिकारी के द्वारा जो भी इन्वेस्टिगेशन की रिपोर्ट तैयार होती है या फिर जो भी जाँच किया जाता है वो जो न्यायिक मजिस्ट्रेट होगा या महानगर का मजिस्ट्रेट होगा या फिर जो स्थानीय अधिकारिता रखने वाला जो मजिस्ट्रेट होता उनके द्वारा भी की जाएगी। सबसेक्शन 2 के अंतर्गत जो भी मजिस्ट्रेट जांच करता है, अगर इसके संबंध में किसी प्रकार का एविडेंस लिया गया है तो वह मामलों की परिस्थितियों के अनुसार उसे उसमें दर्शित करेगा। इसके सबसेक्शन 3 के अंतर्गत क्या कह रहा है, जो मजिस्ट्रेट है अगर उसे ये लग रहा है जांच के दौरान कि कोई एक ऐसा व्यक्ति है जो कि मार के उसे ज़मीन के अंदर गाड़ दिया गया है, अगर उसके मृत शरीर को बाहर निकाला जाए तो पता लग सकता है कि उसकी मृत्यु का क्या कारण होगा, तो मजिस्ट्रेट वैसे शरीर को निकालने का आदेश दे सकता है और उसके मेडिकल एग्जामिनेशन करने का भी आदेश दे सकता है। इसका सबसेक्शन 4 क्या कहता है, जब जांच हो रही है उस मृतक व्यक्ति के संबंध में तो जो मजिस्ट्रेट होगा वो क्या करेगा, जो मृतक के जो भी नातेदार या रिश्तेदार होगा अगर उसका नाम या पता उसे पता है तो वो उसे इत्तला भिजवाएगा कि जब जांच होगा उस समय उसके परिवार का सदस्य वहाँ मौजूद रहे। इस सेक्शन का सबसेक्शन 5 के अंतर्गत जो सबसेक्शन 1 ए के अधीन में जो भी जांच या फिर जो भी अन्वेषण किया है, जो भी न्यायिक मजिस्ट्रेट या महानगर मजिस्ट्रेट या कार्यपालिका मजिस्ट्रेट या पुलिस अधिकारी है, जो भी व्यक्ति की मृत्यु के 24 घंटे के भीतर में उसकी परीक्षा की जाने की दृष्टि से शरीर को निकटतम सिविल सर्जन या फिर अन्य जो भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल होगा वहाँ पर लेके जाएगा, जो भी राज्य सरकार द्वारा नियुक्त किया गया हो को ही भेजेगा और तभी वो लेखाबद्ध किए जाएंगे और उसमें सारे कारणों को भी लेखाबद्ध किया जाएगा, कहाँ से लाया गया है, किसने, कौन व्यक्ति उसे लेके आया है और उसके संबंध में सारी रिपोर्ट तैयार की जाएगी। साथ ही हमारा आज का वीडियो यही समाप्त होता है। वीडियो काफ़ी लंबी बनी थी पर इसमें सारे कंटेंट कवर किए गए हैं। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपके कोई भी क्यूरीज है आप मुझे कमेंट बॉक्स पर ड्रॉप कर सकते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.